अच्छा जी, तो ये बताइए कि dahi ke kabab किस किस को पसंद है? तो आज हम dahi ke kabab बनाएंगे। तो यहाँ पर मैंने लगभग तीन कप दही लेकर इस तरह से कॉटन के कपड़े में लपेटकर छलनी में डालकर इस तरह से दबाकर उसको रख दिया था एक घंटे के लिए फ्रिज में। फ्रिज में रखने से ये खट्टी नहीं होगी। तो ये देखिए दही रेडी है। और यहाँ पर मैंने लिया है पनीर, ये लगभग सौ ग्राम पनीर है, इसको भी कद्दूकस कर लिया है। और अब हम इसमें डालेंगे धनिया पुदीना की पत्ती, हरे मिर्च, नमक, चाट मसाला, काले मिर्च, साथ ही थोड़ा सा अमचूर और गरम मसाला। तो और यहाँ पर तीन चम्मच बेसन लेकर इसको भून लेंगे बिल्कुल गोल्डन कलर तक आने तक, ताकि इसका स्वाद जो है dahi ke kabab को बिल्कुल ख़राब ना करे। थोड़ी सी खुशबू के लिए गुलाब की पत्तियाँ और इसमें डाल देंगे ये भुना हुआ बेसन साथ में। और अब इस मिक्सचर को एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसको करने देंगे थोड़ा सा आराम, ताकि इसमें जो बेसन है वो फूल कर मोटा ताज़ा हो जाए और सारा का सारा जो मॉइस्चर है उसको पी ले। और अब इसको पंद्रह बीस मिनट बाद हम बनाएंगे कबाब। हाथों पर थोड़ा सा पानी लगा करके हम गोल गोल कबाब बना लेंगे और ब्रेड क्रम्स से कोट कर लेंगे। और यहाँ पर मैंने ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया है, इनको फ्राई कर लेंगे मीडियम हीट पर लगभग पाँच मिनट के लिए, बिल्कुल गोल्डन हो जाएंगे। इसके बाद हम इन्हें सर्व करेंगे हरी चटनी और टोमेटो केचप के साथ। आप चाहें तो दही वाली चटनी भी यूज़ कर सकते।